परीक्षा को लेकर न्यू सूचना जारी हुआ है जेपी यूनिवर्सिटी द्वारा। सभी स्टूडेंट्स वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, क्योंकि अगर आप लोगों ने वीडियो को थोड़ा सा भी मिस किया तो परीक्षा से आप लोग वंचित हो सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है और एक एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को आप लोग पूरा ध्यान से देखें, वीडियो को थोड़ा सा भी आगे पीछे भगा कर ना देखें, ठीक है। सभी छात्रों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को हर एक स्टूडेंट्स के पास शेयर करें, क्योंकि जेपी यूनिवर्सिटी ने अभी अभी एक न्यू सूचना जारी किया है सभी छात्रों के लिए परीक्षा को लेकर। जी हाँ दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को सभी दोस्तों के पास शेयर करें। फर्स्ट टाइम इसलिए बता रहा हूँ, पहले ही बता रहा हूँ कि सभी छात्र ध्यान से सुन लीजिए कि वीडियो को आप लोग एक दूसरे के पास जरूर शेयर करें। सभी स्टूडेंट्स जो 2017-20 पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग इस वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो बहुत सारे स्टूडेंट्स परीक्षा से वंचित हो सकते हैं। दोस्तों चलिए जान लेते हैं आखिर जेपी यूनिवर्सिटी ने ऐसी क्या नई सूचना जारी किया है सभी छात्रों के लिए। पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको दिया जाएगा। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा। जितने भी JP University 17 2020 पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट्स हैं, आप लोगों को मालूम है कि जेपी यूनिवर्सिटी द्वारा छोटी से लेकर बड़ी अपडेट पूरी इस खबर पर, इस चैनल पर, मतलब Maurya Guru Academy पर छोटी से लेकर बड़ी खबर आप लोगों को चैनल पर डाला जाता है और पूरी जानकारी कंप्लीट बताई जाती है। तो आप लोग सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग न्यू यूजर हो और वीडियो को देख रहे हो फर्स्ट टाइम, तो चैनल पर न्यू यूजर हो तो सब्सक्राइब कर लो। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो और बगल में घंटी का ऑप्शन है उसको भी दबा दो कि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और पूरी इन्फॉर्मेशन जेपी यूनिवर्सिटी द्वारा पल पल की खबर आपको मिलता रहे। दोस्तों अब मैं स्टार्ट करता हूं और आपको बताता हूं आखिर आखिर ऐसा क्या न्यूज़ सूचना जारी किया गया है जेपी यूनिवर्सिटी द्वारा। तो चलिए जान लेते हैं देर ना करते हुए पूरी खबर। दोस्तों सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ये हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है, ठीक है ना। आप देख सकते हो ये मेरा व्हाट्सअप ग्रुप है और मैं आपको बता दूं कि ये व्हाट्सअप ग्रुप हमारा जेपी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड मतलब है, ठीक है ना। जो भी जेपी यूनिवर्सिटी में खबर आता है सबसे पहले हमारे इस व्हाट्सअप ग्रुप में डाल दिया जाता है। और हमने सभी स्टूडेंट्स के लिए एक टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है। आप लोग अगर अगर टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन नहीं हुए हो तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जितने भी जो स्टूडेंट्स ज्वाइन नहीं हुए हैं ज्वाइन हो जाइए क्लिक करके, ठीक है। लेकिन वीडियो को उससे पहले देख लीजिए, पूरा सुन लीजिए। दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि न्यूज़ सूचना ये जारी हुआ है, जेपी यूनिवर्सिटी के कुलपति ने ये बोला है सभी छात्रों को कि कृपया ध्यान दें सभी स्टूडेंट्स, जिन विद्यार्थियों ने आने वाले कुछ दिनों में किसी भी प्रकार की परीक्षा देनी है, यानी किसी भी प्रकार का अगर आपका परीक्षा है तो आए जो यूजी रेगुलर वाले हैं, चाहे पोस्ट रेगुलर ग्रेजुएशन वाले हैं, चाहे कोई भी है, ठीक है ना, अगर परीक्षा देने वाले हैं जेपी यूनिवर्सिटी द्वारा तो सत्रह बीस पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट्स ध्यान दें, वह जल्दी से जल्दी अपनी कोरोना की वैक्सीनेशन करवा लें, ठीक है, वैक्सीनेशन करवा लें जल्दी से जल्दी। आप लोग नहीं तो यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि एडमिट कार्ड रोल नंबर के साथ साथ आपको अपनी वैक्सीनेशन रसीद भी परीक्षा केंद्र में लेकर जानी पड़ेगी। ध्यान से सुन लीजिए, बिना वैक्सीनेशन आपको परीक्षा केंद्र में जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगर आप लोग अभी तक सभी स्टूडेंट्स टीका नहीं लगवाए हैं, वैक्सीन नहीं लिए हैं, तो आप लोग फ़ौरन वैक्सीन ले लीजिए और उसका रसीद निकलवा लीजिए, ठीक है। क्योंकि बिना रसीद को, बिना रसीद का और बिना वैक्सीन लगवाए आपको परीक्षा हॉल में घुसने नहीं देंगे। ये ध्यान से सुन लीजिए, ये एक नियम नया लागू किया गया है सभी स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो कोई भी स्टूडेंट्स हो, ठीक है। सभी स्टूडेंट्स के लिए नियम लागू किया गया है। आप लोगों को बता दूं कि बिना वैक्सीन लगवाए और उसका स्लिप दिखाए हुए आप लोग परीक्षा हॉल में घुस नहीं सकते हैं। यह आप सभी छात्रों के लिए बड़ी खबर है। दोस्तों देखिए, छोटी से बड़ी अपडेट हम इस चैनल पर डालते हैं कि किसी भी छात्र को कोई भी परेशानी ना हो, पूरी खबर छात्रों को मिलती रहे। हमारी तरफ से जहां हेल्प बनती है वहां तक हम सभी स्टूडेंट्स की हेल्प करते हैं। तो मेरी सभी सभी छात्रों से रिक्वेस्ट है, अपील है कि आप लोगों का किसी भी स्टूडेंट्स का परीक्षा वंचित ना हो, किसी भी छात्रों को परीक्षा केंद्र मतलब परीक्षा हॉल से वापस ना भेजा जाए। आप लोग जो स्टूडेंट्स अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाए हैं, जाकर लगवा लीजिए। वैक्सीन लगवाने के बाद आप लोगों को वहाँ पर ये बोलना है कि आपको रसीद ज़रूर दे दें, ठीक है। वैक्सीन का रसीद काट कर ज़रूर दे दें। अगर मान लीजिए वहाँ के कुछ लोग अगर आपसे बोलते हैं, जो वहाँ के वैक्सीन लगाते हैं, आधिकारिक हैं चाहे कोई भी है, अगर वैक्सीन लगाते हैं और वहाँ पर आपको बोलते हैं कि आपको रसीद की क्या ज़रूरत है, तो उनको बोलिएगा कि रसीद हमें इसलिए आवश्यक है क्योंकि परीक्षा हॉल में हमारे से रसीद मांगा जा रहा है और ऐसा न्यूज़ सूचना जेपी यूनिवर्सिटी द्वारा, यूनिवर्सिटी द्वारा किया गया है, उनको ये बोलिएगा, ठीक है। तो समझ जाएंगे। उसके बाद आपको एक नियमित रूप से रसीद काट कर दे देंगे और वहाँ पर आप लोग परीक्षा हॉल में दिखाकर आप अच्छी तरह से अपना परीक्षा दे सकते हैं। दोस्तों आप लोगों को मालूम है कि पूरी जानकारी हमारे इस चैनल पर डाली जाती है और कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो, इसीलिए पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो दोस्तों इस तरह की आप लोगों के लिए ये न्यूज़ सूचना जारी किया गया है। आप जो स्टूडेंट्स अगर वैक्सीन लगवा लिए हैं और रसीद नहीं कटवाए हैं तो जाकर जहां वैक्सीन लगवाए हैं वहां रसीद कटवा लीजिए कि आने वाली कुछ मतलब परीक्षा हॉल में या परीक्षा देने में कोई भी दिक्कत आपको ना हो। तो ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स को शेयर करिएगा। आपका दो मिनट शेयर करना छात्रों के भविष्य की बात है, आप लोग ज़रूर शेयर करिएगा। उम्मीद है कि आप एक ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे, हर एक स्टूडेंट्स के पास शेयर करेंगे। आप लोग अगर ग्रुप बना रखे हो तो ग्रुप में शेयर कर दो, या आप लोग अगर व्हाट्सअप ग्रुप व्हाट्सअप चलाते हो, टेलीग्राम चलाते हो, फेसबुक चलाते हो, कुछ भी चलाते हो तो वहाँ शेयर कर दो इस वीडियो को कि सभी के माध्यम से मालूम चले। और आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर ज्वाइन हो जाएँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है। और चैनल पर नए यूजर हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना कि आने वाली पूरी जानकारी आपको पल पल की अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को हम यहीं से समाप्त करते हैं, नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे बहुत जल्द। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो कैसी रही कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय वंदे मातरम।